कि नमस्कार आज का वीडियो है हमारा हमें कितना एरिया लगेगा हाइड्रोफोनिक फॉर्डर उगाने के लिए ठीक है और इस एरिया ये टॉपिक को लेके हम बाखी के भी बहुत से चीजे मैं आपको एक्स्पेन करूंगा तो आपको पता चलेगा कि इस कॉंसेप्ट को ले कि वासी तो मैं कुछ चीजे बताना चाहता हूँ कि एक एक यग्जांपल दूगा मैं अब को legal कि जो हम हाइड्रोफोनिक फॉर्डर उगाते ठीक है या जो फॉरौडर है हाइड्रोफोनिक फॉर्डर इसक बेसीक आईडिया मЕं आपको बताना चाता और आप कितना कम एरिया में यह उगा सकते, इसका कुछ calculations में आपको बताऊंगा, उधरन आप पकड़ लिजे कि आप 500 kg रोज का production निकालना है आपको, उधरन आपके पास अगर 100 बकरे है या फिर 20, 25, 40 गाय है या भेंस है, तो एक और आइवरेज आपको 500, 600 kg रोज का एक हरा चारा का requirement रेता ह है, तो वो एक example लेगे हम, अगर 500 kg रोज का निकालना है, तो हाइड्रोफोनिक मेथड से आपको approximately 400, 400 square feet काफी है, इतने से square feet में आप रोज का 500 kg प्रोडक्शन निकाल सकते हैं, यह बैच होता है, उसमें कम से कम 7-8 बैच आपके रहेंगे, ठीक है, एक cycle रहती है, कुछ ची basic idea आपको देना चाता हूँ, जो नए है इस concept को समझने के लिए, तो 500 square feet में आप जो plant लगाएगे, उसमें आपको रोज का 500 kg प्रोडक्शन निकलेगा, अगर मेने का अगर आप calculation करेंगे, तो यह होगा 15 ton, 15,000 kg हो जाएगा ना, रोज का 500 तो, तो अगर यह मेने का 15 ton हो गय तो मेने का 15 ton होता है, और साल का कम से कम 180 ton निकलेगा आपका, 180 ton, और यही अगर आप conventional methods है, जो मतलब हम लोग खुले में जो चारा उगाते हैं ना, खेत में, अगर खेत में अगर उगाना है आपको 180 ton निकालना है, तो मैं आपको कुछ जानकरी बताना चाता हूँ, जो नए अगले टाइप का जो अभी हम लोग जो बोलते हैं, लिग्यूमिनेस प्लांट्स मुलते हैं, मतलब इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे मालूम नहीं इतना ध्यान मिने रहता है, पर लिग्यूमिनेस प्लांट्स का मतलब क्या जो काटने के बाद आएगा, जिसमें हम जो बोलते हैं बर्सीम है, अलफा अलफा या फिर जो नेपियर मुलते हैं, स्मार्ट नेपियर, सुपर नेपियर, इसे बहुत से कुछ है, फिर गिन्नी गवत है, या अलग-अलग टाइप एक ग्रासिस है, जो अलग-अलग रीजन में अलग-अलग नाम से बुला जाता है तो चलो में एक point में आपको बताता हूँ कि अगर किसी area का calculation निकाला जाते ना तो एकर में बात करते हैं तो basically एक एकर में अगर सब कुछ अगर हम ideally पकड़ ले तो approximately 30 से 40 ton पूरे साल भर में हम इतना production निकाल सकते अगर हम लोग सुपर नेपियर ले या फिर घास निकाले और maximum अगर हम पकड़ लेगी चलो एक AC केस भी पकड़ लेगी higher side में 40-50 ton तो भी आपको कम से कम 4 एकर जमीन लगेगी आपको 180 ton निकालने के लिए तो आपको 4 एकर जमीन लगेगी approximately एक एकर का अगर हम बताएंगे तो 43,500 square feet के आसपास अगर square feet में बताऊंगा मैं आपको तो इतना area रहता है एक एकर का तो approximately 4 एकर का पकड़ेंगे तो वो 174 या 175,000 के आसपास इतना square feet area आपको लगेगा जो उसके उपर आप production निकालेंगे और वोही production आप सिर्फ 500 square feet में निकालेंगे अगर दुसरे comparison के इसाप से अगर मैं बात करूँ तो आपको जो hydrophonic fodder आप उगाएंगे सिर्फ 500 square feet में और जो खेत में उगाएंगे तो वो जो जगा लगेगा आपको कम से कम साड़े 300 times जादा जगा लगेगा खेत में उगाने के लिए इतना difference है तो आप एक पताल एक अंदाज आपको आएगा कि कितने कम जगा में आप ये production निकाल सकते हैं और आज के तारिक में एरिया पे जितना में बोलू उतना कम है क्योंकि ये वीडियो शायद बहुत लंबा बन जाएगा एरिया इतना बड़ा issue हो रहा है आज के तारिक में क्योंकि हमारा देश हो इंडिया या फिर भाई कोई भी दूसरा देश पकड़ लीजे जगा धीरे क्रॉप कि दर से निकालेंगे तो ये बहुत चैलेंजिस आ रहे तो जो जगा धीरे धीरे कम होते जा रहा है तो फिर आप प्रोडॉक्शन निकाले के कैसे कुछ लोग बोलते कि साइलेज बहुत अच्छा ऑप्शन है डेफिनिटली साइलेज मूरगास बोलते हैं हम लोग वो अच्छा ऑप्शन है पर उसको भी एक कुछ सालों की बाद लिमिटेशन साने वाले हैं क्योंकि वो उगाने के लिए भी हमी जमीन की जरुवत है तो हमें उसके बारे में भी सोचना है 10-15 साल के बाद जो आज इतना एरिया अंडर कल्टिवेशन है उतना नहीं रहने व पढ़ेगा और यह जो हम हाहई ड्रोफोनिक जो दीपस्तिशं स्सी जो बोलते हैं यह एक कॉंसेप्ट है वर्टिकल फार्मिंगं का ठीक है यह सौईलेस होता है यह अकलक बात है अर यह विर्टिकल फार्मिंग आ यह धियान में रखने आपको तो यह वर्टिकल फार्मिं अगर आपको फ्यूचर में या आज के तारिक में भी 2021 चालू है अगर किसी को सो बकरे का या फिर पचास गाई, सो गाई, दो सो गाई का अगर प्रोजेक्ट करना है जो नय एंटरप्रेनर है जिसके पास जमीन नहीं है अगर उसको इसमें से नए से आना है तो फिर वो क्या क चीए वहाँ पे जो पानी का बंदोबस होना चीए बागी क्या कुछ क्रॉप्स का इश्यू नहीं आना चीए फर्टिलाइजर लैंड लेवल भी हर कुछ हर चीज को आपको कंसिडर करना पड़ेगा ठीक है तो यह सब कुछ आपको मैनेज करना पड़ेगा और जो जमीन की जो किम्मत बढ़ रही है आपको मालूम है कि चार पाच एकर आठ एकर जमीन खरीदना इस देश में अभी कोई भी एरिया में अगर आप जाएगे तो कितना कॉसली पड़ सकता है और अगर किसी को वही प्रोजेक्ट अगर हाइड्रोफोनिक का सपोर्ट लेके अगर कोई स दो बकरे का प्रोजेक्ट करना है या पचास गाई सो गाई का प्रोजेक्ट करना है तो आप एक सोच लिजे जहां पे चार एकर जमीन लगने वाली है चारा उगाने के लिए उसके जगा पे सिफ आपको 500 स्क्वेर फिट जगा लगेगी तो किसी आदमी को अगर 25 जार व्य जगा लेना आसान है 5-6 एकर जमीन लेना बहुत मुश्किल है क्योंकि लोगों की पर्चेस करने की कैपसिटी भी धीरे-धीरे कम हो रही है ना पॉप्लेशन बढ़ रही है लैंड कम हो रही है तो उसका कॉस्टिंग बढ़ रहा है हर कोई आदमी के पास आपको आगे जाके ऐसा नहीं दिखेगा कि इसके पास 50 एकर जमीन है 100 एकर जमीन है 10-15-20 साल के बाद देखिए किसी के पास 1 एकर 2 एकर 5 एकर बहुत मुश्किल से आपको लगेगा कि इसके पास इतनी जमीन है आपको तो मालों में गवर्मेंट सीलिंग भी लगा देते जिसके पास 5 एकर से ज़्यादा जमीन है तो वो जमीन भी नहीं रहे पाएगा तो आप एक समझ लीजे कि एरिया यह बहुत इंपोर्डन फैक्टर है आज ने तो कल हमें एरिया इस विशय को बहुत सिरियस्ली लेना है आज के तारिक में बहुत से लोगों को इसको इतना सिरियस्ली नहीं ले कुछ लोगों के लिए एक ही कारण काफी है हाईट्रोफोनिक फॉर्डर या जो हम बोलते अंकुरी चारा इस पे क्यों स्विच होना है वाई वियर फोर्स आलसो इसके बार में सोचना फ्यूचर में फोर्सिंग होने वाला है आपको सोचना है पड़ेगा आज के तारीक में किसी को चिंता नहीं है पर फ्यूचर में चिंता 101% है क्योंकि जगा धिरे धिरे कम हो रही है तो आपके पास आप्शन कम रहेगा आज के तारीक में जो बहुत बड़े लेवल पे मूरगास अवेलेबल हो रहा है अगर कॉस्टिंग के बारे में उसके उपर तुमें एक वीडियो बनाऊंगा पर हर चीज हिसाब में भी बैठना चीए ना अगर मूरगास अगर 10 और 15 बीस रुपे में हो जाएगा तो कोई purchase कैसा करेगा उसको हिसाब में भी बैठना चीए ना अब यह मेहगा क्यूव होगा क्यूंकि एरिया कम होगा production का तो फिर जो चीज गंज रही है तो उसका rate बढ़े गा यह demand supply का खेल है पूरे देश में दुनिया में यही चलेगा अगर production कम होगा तो उसका कॉस्टिंग बढ़ेगा फीट का कॉस्ट बढ़ रहा है हरे चारे का कॉस्ट बढ़ रहा है सुके चारे का कॉस्ट बढ़ रहा है तो इसको overcome करने के लिए अभी हमें ये technology एडप्ट करना पड़ेगा vertical farming में हमें थोड़ा seriously सोचना पड़ेगा नई तो बहुत मुश्किल होने वाला है जो मैंने आपको बताया कि हाइड्रोफोनिक फॉर्डर में आप एरिया बहुत अच्छा गासा बचा सकते हो तो जो नए से इसमें चालू करने वाले हैं और जो already existing है इस business में cattle farming, goat farming में वो अगर इसके उपर switch होगे तो उनका जो business run कर रहे न वो उनको आसानी हो जाएगी तो इसके बज़े से आपको ये थोड़ा seriously सोचना पड़ेगा इसके उपर कुछ blogs और वीडियोज में मेरे website पे तो डालूँगा जो आपको detail में आप पढ़ सकते है और वीडियो भी में ने आपको बताया कि आप comparison करेंगे तो आप compare नहीं कर सकते और यह भी जरूरत है कि कम जगे में हम maximum efficiency production कैसा निकाल पाए और इसका सिर्फ जवाब एक ही है कि आपको अभी vertical farming hydrofonic technology में आपको entry करना पड़ेगा Thank you